स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो सीरीज में। मेरा नाम है HP SOLANKI. दरअसल हाल में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से INSAT-3DS लांच किया है। बता दें, इस मिशन का उद्देश्य विशेष रूप से उन्नत मौसम संबंधी अवलोकन प्रदान करने, मौसम पूर्वानुमान क्षमताओं को बढ़ाना है। जैसा कि आप जानते हैं, वर्तमान में मौसम विज्ञानी INSAT-3D और INSAT-3DR उपग्रहों द्वारा उत्पन्न डेटा का उपयोग करते हैं। अब अगर INSAT-3DS का परिचय देखें तो यह पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा वित्त पोषित एक प्रमुख मिशन है और इसे मौसम आपदा चेतावनी के लिए मौसम संबंधी अवलोकन, भूमि और महासागर सतहों की निगरानी के लिए डिजाइन किया गया है, क्योंकि इस उपग्रह को चक्रवात, मानसूनी प्रणाली, तूफान और अन्य प्राकृतिक आपदाओं पर नजर रखने के दौरान तैनात किया जा सकता है। INSAT-3DS में चार पेलोड शामिल हैं, एक इमेजर, एक साउंडर, एक डेटा रिले ट्रांसपोंडर और एक satellite सहायता प्राप्त खोज और बचाव ट्रांसपोंडर। अब अगर इसरो का संक्षिप्त परिचय देखें तो दरअसल पहले इसरो को भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति यानी इनकोस्पार्क के नाम से जाना जाता था, जिसे डॉक्टर विक्रम ए साराभाई की दूरदर्शिता पर उन्नीस सौ बासठ में भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। याद रहे, इसरो का गठन 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था तथा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का उपयोग करने के लिए विस्तारित भूमिका के साथ इनकोस्पार्क की जगह ली। वैसे इसरो के भारत में छह प्रमुख केंद्र हैं तथा कई अन्य इकाइयां, एजेंसी, सुविधाएं और प्रयोगशालाएं स्थापित हैं। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु, कर्नाटक में है। वर्तमान में इसरो के चीफ एस सोमनाथ हैं। आपको यह वीडियो सीरीज कैसी लगी? आप HP SOLANKI study को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं।